कोई ना चाने कहीं से एक जाता ही तो सबसे पहले अलाइट ओमोशन खोल के हम लोग अपना एक प्रोजक्ट क्रिएट कर लेंगे 60FS पर उसके बाद हम अपनी जो वीडियो है उसको इंपोर्ट कर लेंगे पहले हम अलाओ कर देंगे इसके एक्सेस को और फिर जो भी आएक उसको फालत हुए को ओके करके हम अपनी वीडियो को इंपोर्ट कर लेंगे जासे कि मैं दिखा रहा हूं अभी आपको अपनी बीड्स पर की फ्रेम्स लगाने हैं देखो जैसे मैं लगा रहा हूं फास्ट फारवर्ड कर दिया मैंने की फ्रेम्स लगा लगा लिए अब अपनी टाइमलाइन को बड़ा करना है और सबसे पहले अपने वीडियो लेयर पर एक एफक्ट एड़ गरने एड़ अधिक्स में जाकर सर्च में जाना रहा हूं है और इदर सर्च करना है टाइल्स टी आई एल यस यह तो पर आगया यह वाली एफक्ट को एड़ लेना हमें standard settings रखके उसके बाद इसका mirror on करना हमें नीचे आपको option दिख रहा होगा mirror का वो on करना हमें उसके बाद एक और effect एड़ गरना है जो कि अब blur में जाके motion blur जैसे यहां पर दिख रहा होगा आपको motion blur वो एड़ करना हमें मैं दिखा जाता हूं आपको यह देखो यहां पर motion blur है इसको standard settings में add कर लेना है और उसके बाद इसकी जो tune को है हमें 0.20% रख लेना है और उसके बाद हमें जो है अपनी beats पे scale वाले पे आना है और फिर उसके बाद थोड़ा सा पीछे आके keyframes लगाना है थोड़ा सा आगया के keyframes लगाना अब अगर आपको थोड़ा मतलब वैसे चाहिए कि आपका यह थोड़ा ज्यादा देर तक शोटा होके बढ़ा होए तो आप keyframes को थोड़ा नीचे उपर भी कर सकता अब यहां पर देख सकते हो जैसे यहां पर यह ब्लैक ब्लैक आ रहे तो हमें tiles में जाना और इ देखोगे तो ब्लैक ब्लैक हड़ जाएगा पूरा ऐसे करना उसके बाद अभी यहां पर scale को इधर यह देखो ऐसा effect आजएगा ऐसे करके हमें पूरे में effect लगाने वाला और इसको में fast forward में कर देता हूं तो यहां पर मैंने पूरे का अपना कर दिया है और यह देख सकता आप अब आपने देखा होगा जैसे side में glow effect आता है सिध्धा गेमिंग के एर सिंग में तो वैसे आप कैसे कर सकते हो तो आपको description में की link मिलेगा उस link से आपको यह वाली अब इन दोनों के scale को आपको इतना करना है कि कोने कोने में रहे चारो तरफ से यहां पर देख सकता और अगर आप चाओ तो मेरी मेरे पूरे settings को भी copy कर सकते हो और यहां पर देख सकते हो पूरा यह हो गया अब यहां पर कह रहें कि यह तो आजीब सार है पर लेकिन पहले तो हम इसको split कर लेते हैं दोनों तरफ के की फ्रेम से यहां पर पहला की फ्रेम है तो इधर से लेफ्ट साइड का स्प्ल इफ्लिट कर देंगे और यहां पर एसकोbak पूरे में लगा देंगे आफाल में यह श्यांति दूप्लिकेट पूरे में लगा देंगे से कि के अब आप देख सकते हों कि इसमें मतलब पुरा गोल आ रहा हा है वैशा निया आ रहा है जैसे सिद्धा गेमिंग के में आता है तो आपको एक इफेक्ट में आने एड़ एफेक्ट करना है इसमें आपको ब्लर में जाके गौशन ब्लर को एड़ करना स्टैंडर सेटिंग रखे और यह जितना है आपके स्ट्रंथ को इसको लगभग स्ट्रिए हंड्रड सेवंट सेवन्ट करना है और देह सकते आपको कितना अच्छा साइफेक्ट आ उसके बाद यह देखो तो अब आपको यहीं गोशनपलर इफेक्ट सब में पेस्ट कर देना है और डुपलिकेट करते जाना है लेयर को और पूरे में लगा देना है डुपलिकेट करके लेयर को मैं इसको लगा के फास्ट फॉरवड में दिखा देता हूं आपको तो देख सकते हो आप लोग की यहां पे पूरा हो चुका है और अगर आपको बैग्राउंड नौइस आ रही है तो सौरी और अब आप यहां पे प्रिव्यू देख लो तो देख सकते हैं आप पूरा सिद्धा गेमिंग वाला यहार सिंका में मिल गया अब हम इसे एक्सपोर्ट कर लेंगे और इसको एक्सपोर्ट होने देता है जल्दी से अब जैसा कि आप देख सकते हैं एक्सपोर्ट हो गया पूरा हमारा और इसको हम सेव कर लेते हैं और बाकि आपने पूरा प्रिव्यू देख लिया तो आज की वीडियो में इतता ही मिलूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए बाई बाई